हालो हालो बच्चों कैसे हैं आप लोग हम लोग एक्सरसाइज के निमेरिकल सॉल्फ करेंगे कुछ प्रॉबलम नोर फिर्स्ट सेकेंड मैं आपको यहां पे सॉल्फ करके बताऊंगा डेटेल में किस तरह किसे हम लोग अप्लाई करते हैं फिर्मला और क्या स्टेजी होती है कैना स्टेजी करेंगे पहला प्रव्लम पहला डेगए वस्था मेरिकल मेरिक वड़ािसंटेस को सब्सक्राइक बीच होगा घंस प्रॉल्फ को स्ब्सक्राइब और उनके बिसके डिस्टाइंस भी दियो हुई है वो है 30 सेंटीमीटर यहां मैं सॉल्फ करता हूं इसलुशन फस्ट मैं दे रहा हूं यहां पर इसन सुब्सक्राइब गिवन क्या-क्या है यह पास तो गिवन क्या-क्या-क्या-क्या-क्या-क्या-क्या-क्या-क्या-क्या-क्या-क्या-क्या-क्या-क्या-क्या-क्या-क्या-क्या-क्या-क्या-क्या-क्या-क्या-क्या-क्या-क्या-क्या-क्या-क-क्या-क्या-क्या-क्या-क्या-क्या-क्या-क्या-क्या-क्या-क्या-क्या-क्या-क् में कितने सेंटिमेटर होते हैं इस तरीके से यह हो गया आपका बैदे सिंपल 0.30 मीटर अब यह तब 0.03 मीटर आ गया तो अब इसको अगर मीटर में हम लोग कंवर्ट कर लिए हमने अब इसके बाद हमें निकालना क्या है तो हमें फॉर्स फांड आउट करना है अब आपके देमाग में आणा चाहिए कि हमारे पास कोई फॉर्स का ऐसा सफॉमला कैसा इसमें हम लोगं क्यूं एफ इपストン को time करके फॉर्स की होई निकाल पाएं हयो हमारे पास फॉर्मलणा है कुलांब स्लो के अकॉर्डिंग क्या होता है अकॉर्डिंग तो कुलांब स्लो कुलांब स्लो फोर्स होती है F is equal to 1 upon 4 pi epsilon epsilon मतलब medium constant चेक करना चाहिए medium किसमें रखा हुआ उसने तो बोला air medium में रखा हुआ इस बात का जरूर ध्यान रखेंगे एर medium में तो क्या उसकरेंगे हम लोग absolute permittivity into q1 q2 by r square जरूर ये वाला value में मालूम होता है constant क्योंकि force जो है medium पे depend करती है अब medium पे depend करती है ये वाली हमारे पास quantity है ये q1 q2 सब चीज़े गिवन है बस mathematics चाहिए करिए start आभी इसकी value होती है आपको दिया हुआ है 2 into 10 to power minus 7 second charge आपको दिया हुआ है 3 into 10 to power minus 7 upon distance आपको दिया हुआ है 0.30 meter बढ़ यहाँ पे इसका square करना पड़ेगा हमें अब इसका square करना है बहुत ज़लेदी solve करते हैं इसको दिखिएगा 9 2000 नोदुनी अठारा अठारा तिया into 9 7 7 14 9 कितना आवा 10 to power कितना है 10 to power आता है आपका यहाँ से 7 7 14 हो गया 9 5 और 6 14 5 आता है into 10 to power minus 5 divided by इसको solve किया तो कितना आता है इसको square 0.09 0.30 करना है अब यहाँ से अगर मैं इस point को यहाँ से हटा हूँ तो कितना लगाना पड़ा है कि यहाँ पर 10 to power क्या minus नी प्लस 2 तो यह 6 आ गया है यहाँ पर 6 into 10 to power minus 3 क्या निकालने चले थे हम लोग हम लोग force find out करना चाहरे थे और वो force आया अपना 6 into 10 to power minus 3 newton कैसे थे दोनों charge answer ए Q1 B positive था और Q2 B positive था तो किस तरह का force लगा है इस पर यह रिपल्सिव force लगा यह बुसरे को repel कर रहे होंगे with this force यह आपका अंसर होगा बहुत सिंपाल निमेरी कल था बहुत बेसिक कुलाम्स लोग पोच्छा हुआ था second problem क्या पूची हुए उसको जड़ा solve करते हैं second problem में भी बिल्कुल सेम वही चीज़े यूज होंगी the lactostatic force on a small sphere of charge 0.4 newton 4 microcolum sorry और दूसरे दो चार्ज दिया हुआ है वह मैनिस में दिया हुआ है minus 0.8 microcolum अब उनका इन एर air में रखे हुए हैं यह आपको epsilon not लेना इसका मतलब और इतना force उनके लग रहा है तो हमसे दो question पूचें इसमें पूचा कि what is the distance between them उनके बीच में distance कितनी होगी और दूसरे आपसे पूचा कि what is the force on second sphere चलिए solve करते हैं इसको हमें इस बार distance find out करनी है और force दे दिया है बिल्कुल similar formula यह वाला apply होगा और चलिए इसको try करता है तो यहां से हम इस formula से अगर मैं R निकालना चाहूं तो क्या आएगा R square से में इस formula लग रहा है तो मैं यहीं से modify कर देता है इसको 1 upon 4 pi epsilon not q1 q2 by f यह इधर चला गया यह इधर आ गया अपने R की value हमें R की value find out करनी है फिर से air में रखा वादा तो यह फिर से 9 into transfer 9 into q1 की value आपको दी हुए 0.4 0.4 0.4 microcolum तो क्या लिखेंगे आप 0.4 into transfer microcolum के लिए क्या उस करते है 6 यहां पे आपको use करना है 0.8 into 10 to power minus 6 right divided by 0.2 Newton force देखिए इसको solve करें तो point point हटा दिया हमने 4 आ गया यहां पे 9 4 जा नौचक 36 और इसको 4 से multiply करते हैं तो इनका सबका multiplication केतना आता है इनका multiplication आता है इस point को कर मैं यहां से हटा दूँ तो यहां पे क्या जाएगा 10 right तो यह क्या है नौचक 36, 36, 34 36 को 4 से करेंगे तो आएगा आपका 144 144 आता है और यह 10 to power 9 6 और 6 कितना 12 मैनस का 12 और प्लस का 9 कितना बचा मैनस 3 एक उपर आ गया मैनस तो कितना हो गया 4 into 10 to power minus 4 क्योंकि यह एक उपर चला गया और यहां तीन बचे तो यह आ गया आर स्क्वेर है यह मिन्स आर अगर हम यहां से निकालना चाहें आर स्क्वेर इक्वल तो ओट 144 into 10 to power minus 4 हम अगर आर स्क्राइब करना चाहे तो क्या कर देता है रोट यहां से यह आट गया इसको सॉल के तो कितना है 144 का 12 into 10 to power minus 4 का कितना minus 2 that means 0.12 meter यह सु कनवर्ट कर देतना आता है 12 cm कैसा है 12 cm अब यहां पर यह अपना आर आ गया आर हमने find out कर लिया second sphere पर कितना force लग रहा होगा तो बिल्कुल same force लग रहा होगा बस उनका positive negative है जो वो positive negative का front आपका attractive repulsive type हो जाता है magnitude wise क्या है उस वरफो लगने वाला force क्योंकि एक इस पर force कर रहा हो दूसरे बगार रहा है तो गोनों कैसे बराबर force है next video में हम लोग अगे निमेरिकल के बारे में NCRT के study करेंगे next numericals